Hi guys, welcome back to my channel T F V thefoodvloggers. यहाँ आपको मिलेंगे food and travel related vlogs. तो आज हम बनाएंगे कुरकुरी मठरी, आटे की मठरी, जो कि चाय और कॉफ़ी के साथ बहुत बढ़िया लगती है। तो बिना देरी के चलो हम बनाते हैं। हम लेंगे एक कटोरी और कटोरी में डालेंगे हम एक चम्मच आटा और उसी के साथ एक चम्मच घी और इसको अच्छे से मिक्स करके ना साइड में रख देंगे। ये मिक्सचर हमारे बाद में काम आएगा। और फिर अब हम गूँथेंगे मठरी का आटा। और जब भी आप मठरी या शक्करपारे बनाए ना तो इसी तरीके से आटे को गूँथना। आटा लिया, आटे में डाला नमक, फिर डाला ज़ीरा और डाला अजवाइन जो कि डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। फिर इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल और इसको ना अच्छे से मिक्स करेंगे तब तक जब तक आटे को नहीं अच्छे से बाइंड ना कर ले। बाइंड करने का मतलब है कि अब ये मिक्स हो चुका है और हमें इसे हाथ में लेके देखना है कि ये टिक रहा है। अगर ये रेस्ट कर पा रहा है हमारे हाथ में आटा तो मतलब ये गुथ चुका है, बाइंड हो चुका है। अब गूँथने के लिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और फिर इसको आटे को मिक्स करके इस तरीके से गूँथ के फिर हम इसमें इस तरीके के प्रेशर देंगे। प्रेशर देने से बस यही होता है कि आटा जितना टाइट होता है ना, जितना अच्छा मतलब you know उसमें अच्छे अच्छे पंचेस पड़ चुके होते हैं ना, कहते हैं ना वो जितनी सुताई हो चुकी होती है उतना ही अच्छा बनता है। तो ये सुताई ही हो रही है आटे की। तो हमने अच्छे से उसको मिक्स कर लिया है जोक सपाट, और उसके बाद एक रोल, आटा का रोल लिया है और उसको इस तरीके से हमने बेल लिया। बेलेंगे हम उसे अच्छे से प्रॉपरली फुल साइज़ में। और उसके बाद जो मिक्सचर हमने रेडी किया था ना आटे का और घी का, उसको हम इवनली इस पर स्प्रेड कर लेंगे। और स्प्रेड करने के बाद हम इसका रोल बना लेंगे फिर से इस तरीके से फोल्ड करना है, जैसे लच्छा परांठा बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही करना है आपको। और उसके बाद आ, इस तरीके से इसको चलाना घुमाना और उस फिर बाद में एक चाकू से, एक नाइफ से इस तरीके की पोर्शंस कट कर लेना। कट करने के बाद ना हम बस एक पोर्शन लेंगे और इसको ऐसे प्रेस करके छोड़ देंगे। तो सारे पहले हम ये सारे के सारे जितने भी पोर्शंस हमने लिए हैं उनको इस तरीके से प्रेस करके साइड में रख देते हैं और फिर बाद में इसको हम बेलेंगे। अब बेलना किस तरीके से है वो भी मैं बता देती हूँ। तो अब हमने वो पोर्शन जो प्रेस करके रखा था वो ले लिया और उसको प्रेस किया और फिर रोलिंग पिन से, बेलन से हमने उसे बेल लिया। और बेलने के बाद ना किसी भी शेप का बेले कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर वही मिक्सचर लगाया और मिक्सचर लगाने के बाद जैसे ट्रायंगल फोल्ड करते हैं ना, समोसा फोल्ड करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें फोल्ड करना है और इस तरीके से प्रेशर दे के ना इन सबको मठरी को बाइंड करना है। पूरा बंद नहीं करना है, एक साइड खुला छोड़ देना है, बाकी दोनों साइड जो होती है ना उनको इस तरीके से बाइंड कर देना है। सारे के सारे जितने भी मठरियाँ हैं ना उनकी अलग अलग शेप के साथ हम उसे बाइंड कर सकते हैं। कुछ गोल बनाई हैं, कुछ अलग शेप में बनाई हैं, कुछ ट्रायंगल बनाई हैं। और फिर तेल में ना बिल्कुल कम गैस पे हमें इसे पकाना है। तो दो बार पकाएंगे हम इसको। पहले हमने इसको एक बार पका लिया हल्का हल्का और निकाल लिया, और फिर इसको हम दोबारा से पकाने के बाद ये थोड़ा डार्क कलर में होगी। अभी तो ये लाइट कलर में ना, और दोबारा पकाने के बाद देखो ये डार्क कलर में होगी। बिल्कुल ज़्यादा डार्क नहीं करना, काला नहीं करना, जल जाएंगी तो अच्छी नहीं लगेंगी। तो ये रेसिपी ट्राई करो घर में, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay tuned, bye bye, enjoy the recipe, bye.